Gharelu upay में आप सभी का स्वागत है। ATM से सिर्फ 100-100 रुपए के नोट निकलने लगेगा तो आप चौंकिएगा नहीं। जी हाँ, अभी तक ATM से 500 हज़ार के नोट ज़्यादातर निकलते थे, 100 के बहुत कम ही निकलते थे। लेकिन अगर आप पैसा निकालने गए और केवल 100-100 के ही नोट ATM से निकलने लगे तो इसका आप चौंकिएगा नहीं, क्योंकि कभी-कभी हम लोगों को पैसे के छुट्टे की या फुटकर की प्रॉब्लम आ जाती थी। अगर कोई छोटा सामान लेना होता था तो बड़े नोट लेकर 500 या हज़ार, मान लीजिए 10-20 रुपए का सामान लेना है तो 100 की नोट चलती है, या मान लीजिए आपके पास हज़ार की नोट है तो आप दिक्कत में पड़ जाते थे। तो इस चीज़ मार्केट में जो 100 के नोट की जो कमी हो गई थी, इसको सही करने के लिए आरबीआई ने कुछ ऐसा ही कदम उठाए हैं। तो जानिए ऐसा क्या है, इसको जानने के लिए आप आगे वीडियो को देखते रहिए। बैंक को जनता की सौ रुपए की नोट की ज़रूरत को पूरा करने के लिए रिजर्व बैंक कदम उठा रहा है। केंद्रीय बैंक एक ऐसा पायलट योजना पर काम कर रहा है जिसके तहत देश भर में 10% ATM से प्रविष्ट रूप से सिर्फ 100 के नोट निकलेंगे। केंद्रीय बैंक की अधिसूचना में कहा गया है कि स्वच्छ नोट की नीति के तहत जनता की सौ रुपये की नोट की उचित ज़रूरत को पूरा करने का प्रयास किया जाएगा। बैंकों को अपने ATM में पर्याप्त संख्या में सौ रुपये का नोट डालना चाहिए। बैंकों को इस दिशा में प्रोत्साहित करने के लिए पायलट पर, परियोजना शुरू की करने का फैसला किया गया है, जिसके तहत देश के 10% ATM में से प्रविष्ट रूप से सौ रुपये की नोट निकलने निकलने जा सकते हैं। रिजर्व बैंक ने कहा है कि ऐसे में बैंकों को सलाह दी जाती है कि वे 10% ATM में यह व्यवस्था सुनिश्चित करें। रिजर्व बैंक ने हाल में बैंक को उन कदमों को समीक्षा की जिसमें के तहत ऐसे ATM लगाए जाने हैं जो कम मूल्य का नोट देते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछना या बताना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल दी gharelu upay सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर ले ताकि आगे भी आपको ऐसे ही जानकारी वाले वीडियो मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।